नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Today Cleaner एप्लीकेशन को कैसे यूज़ कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आप भी Today Cleaner एप्लीकेशन को यूज़ करना चाहते हैं तो गाइस आज के इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। तो गाइस सबसे पहले आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर आपको Today Cleaner एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। तो गाइस यहाँ पर मैंने इस एप्लीकेशन को पहले से ही इंस्टॉल करके रखा है। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको अबाउट this app का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर Today Cleaner एप्लीकेशन के बारे में पूरी डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर इस एप्लीकेशन को कैसे यूज़ कर सकते हैं वो सारी डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस एप्लीकेशन के रिव्यू एंड रेटेड देखना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक सौ इक्कीस रिव्यू देखने को मिल जाती है, थ्री प्लस रेटेड देखने को मिल जाते हैं, पाँच लाख प्लस डाउनलोडिंग देखने को मिल जाती है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस एप्लीकेशन को फोर पॉइंट ज़ीरो स्टार मिले हुए हैं। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं इस एप्लीकेशन के अलग अलग फीचर भी देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको Today Cleaner एप्लीकेशन को ओपन करना है। Today Cleaner एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक ऐड शो हो रही है, इस ऐड को यहाँ पर आपको कट करना है। ऐड को कट करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर Today Cleaner एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है। और गाइस यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको स्पीड अप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर स्पीड अप होना स्टार्ट हो चुका है, यहाँ पर स्कैनिंग होना स्टार्ट हो चुका है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप स्पीड अप कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक ऐड शो हो रही है, इस ऐड को यहाँ पर आपको कट करना है। ऐड को कट करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर स्पीड अप हो चुकी है। और गाइस यहाँ पर आपको बैक आना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको क्लीन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर क्लीन स्कैनिंग होना स्टार्ट हो चुका है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आपको क्या करना है, यहाँ पर अपने मोबाइल की जो भी जंक फाइल है, अपने मोबाइल की जो भी एप्लीकेशन है वो सारी यहाँ पर क्लीन हो जाएगी। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से क्लीन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अपने मोबाइल की जंक फाइल, अपने मोबाइल की एप्लीकेशन जो भी जंक फाइल है वो सारी क्लीन हो जाएगी। इसके बाद गई जहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको बैटरी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपने मोबाइल की बैटरी ज़्यादा खर्च होती है तो इस ऑप्शन के माध्यम से आप अपने मोबाइल की बैटरी को सेव कर सकते हैं। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक ऐड शो हो रही है, इस ऐड को यहाँ पर आपको क्लोज करना है। ऐड को क्लोज करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप अपने मोबाइल की बैटरी को सेव कर सकते हैं। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको वीपीएन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है।
यहाँ पर क्लिक करने के बाद गई यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर Today Cleaner एप्लीकेशन में वीपीएन सर्वर को कनेक्ट करना चाहते हैं, स्मार्ट सर्वर को कनेक्ट करना चाहते हैं तो गई यहाँ पर आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गई यहाँ पर आपको कनेक्शन रिक्वेस्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई यहाँ पर आपको परमिशन को अलाउ करना है तो यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद गई यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर Today Cleaner एप्लीकेशन में स्मार्ट सर्वर अपने मोबाइल में कनेक्ट हो चुका है। तो गई यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप स्मार्ट सर्वर को अपने मोबाइल में कनेक्ट कर सकते हैं और उसे यूज़ करने के बाद उसे डिसकनेक्ट करना चाहते हैं तो गई यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गई यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर Today Cleaner एप्लीकेशन में स्मार्ट सर्वर अपने मोबाइल में डिस्कनेक्ट हो चुका है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप वीपीएन को यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद गई जहाँ पर आपको सीपीयू कूलर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपना मोबाइल ज़्यादा गर्म होता है या ज़्यादा हीट होता है तो सीपीयू कूलर को यूज़ करने के बाद अपना मोबाइल ज़्यादा गर्म और हीट होना बंद हो जाएगा। और गई जहाँ पर आपको एक ऐड शो हो रही है, इस ऐड को यहाँ पर आपको कट करना है। ऐड को कट करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप सीपीयू कूलर को यूज़ कर सकते हैं। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको लार्ज फाइल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इस तरह से आप इस ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। और गई जहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप Today Cleaner एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो आप हमें comment करके ज़रूर बताएं। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में लगे बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगी।